ये है G varient Toyota Hyryder का और हमने बुक किया था ई वेरिएंट जो कि है बेस वेरिएंट। बेस वेरिएंट आता है साढ़े बारह लाख का और ये जी वेरिएंट हमें पड़ा है लगभग सोलह लाख का। तो हम साढ़े तीन लाख रुपया हमने एक्स्ट्रा क्यों खर्चा और जी वेरिएंट पे क्यों गए, वो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो हेलो एवरीवन, मैं हूँ Atin Randhawa और आप सभी को स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। साथ में आपको मैं ये बताऊंगा कि हमारा टोयोटा का एक्सपीरियंस कैसा था, ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा था, बाइंग एक्सपीरियंस, क्योंकि जिनकी ये गाड़ी है जितनी बार भी वो टोयोटा में गए, जब भी गाड़ी की बुकिंग करवानी थी, जब टेस्ट ड्राइव लेनी थी, या जब भी जितनी बार भी गए हैं साथ में मैं गया था, तो आप यही समझ सकते हो कि मैंने वही सब एक्सपीरियंस किया जो इस गाड़ी के ओनर ने किया। हाँ, आरसी पे मेरा नाम नहीं है, पर आप एक तरह से मेरे को इस गाड़ी का ओनर समझ सकते हो अभी तक जो एक्सपीरियंसेस किए हैं, तो उस बिहाफ पे मैं बात कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, हमने ये गाड़ी जो बुक करवाई थी वो करवाई थी नवंबर में, नवंबर के शुरू में बुक करवाई थी। और उस टाइम पे जो हमें बताया गया था कि इसकी जो वेटिंग पीरियड है वो लगभग आठ महीने का है। तो हमने ई वेरिएंट बुक करवाया था, बेस वेरिएंट, जिसमें कि अलॉय व्हील नहीं आते हैं, उसमें ये नॉर्मल टायर आता है जो रिम वाला आता है, और साथ में आपको पीछे यहाँ पे ये वाइपर वगैरह नहीं मिलता। तो कुछ ना कुछ कॉम्प्रोमाइजेस थे उसमें, जैसे कि ये जो शीशे हैं ये टिंटेड आते हैं इस जी वेरिएंट में, ये भी नहीं आते थे उसमें। तो हम कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार थे। तो हमने बुक तो बेस वेरिएंट करवाया, आठ महीने की वेटिंग थी, नवंबर में हमने बुक करवाया था, नवंबर निकल गया, दिसंबर निकल गया, जनवरी निकल गया, ठीक है जी। जो एक ऐप मिलती है टोयोटा की, जिसमें कि वो आप अपनी अपडेट देते हैं कि आपकी बुकिंग का क्या स्टेटस है, किस हिसाब से आपकी गाड़ी आ गई है या नहीं आई है, वो सारा कुछ उसमें डिटेल होती है। पहले दिन जो जितना स्टेटस था, मतलब कि नवंबर के शुरू में जब हमने बुकिंग करवाई थी उस टाइम पे जो स्टेटस था, सेम स्टेटस हमें जनवरी में मिल रहा था। और जनवरी के लास्ट आते आते हम इतना फेडअप हो गए थे कि यार गाड़ी मिलेगी भी कि नहीं मिलेगी, क्योंकि जब हमने बुक करवाई थी नवंबर में तब भी यही कह रहे थे कि आपको आठ महीने की वेटिंग लगेगी। और जब फर जनवरी लास्ट आ रहा था उस टाइम पे भी हमें यही बोला जा रहा था कि आपको आठ से दस महीने की वेटिंग अभी लगेगी। तो उस टाइम पे भी कुछ कन्फर्म कंफर्म नहीं था। ऊपर से हम पूछ रहे थे टोयोटा वालों से कि आप क्या बेस वेरिएंट की किसी को भी डिलीवरी कर रहे हो, तो उनका कहना था नहीं, किसी को भी डिलीवरी वगैरह नहीं हो रही है, गाड़ियाँ पीछे से ही नहीं आ रही हैं। अब वो असेंबली में कोई प्रॉब्लम आ रही थी, पीछे असेंबल कम हो रही है या किस क्या इनका टेक्निक है वो हमें नहीं पता। लेकिन बेस वेरिएंट इसका क्योंकि बहुत वैल्यू फॉर मनी है तो हम लोग उसकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं और उसकी बुकिंग वगैरह ज़्यादा थी, वो चीज़ तो थी, ठीक है। जनवरी ख़त्म होने को आ गया और हम हमें लगा कि गाड़ी अब नहीं मिलेगी, बेस वेरिएंट नहीं मिलेगा। और हमें मतलब जनवरी से पहले भी दिसंबर के लास्ट से इन्होंने बोलना शुरू कर दिया था कि आप अपग्रेड कर लो, जो ये जी वेरिएंट है और जो ई वेरिएंट बेस आता है उसके बीच में एक एस वेरिएंट आता है। टोयोटा वाले कह रहे थे उस पर अपग्रेड कर लो तो आपको शायद थोड़ी जल्दी गाड़ी मिल जाए, क्योंकि वो गाड़ियाँ एस वेरिएंट आ रही थी।
अब हमारी दो तीन प्रायोरिटी थी गाड़ी लेने में भी, गाड़ी तो ये पसंद आ गई थी, दो तीन प्रायोरिटी थी। एक तो हम बेस वेरिएंट चूज कर रहे थे, बेस वेरिएंट बुक करवाया था। दूसरी प्रायोरिटी थी कि हमें मैनुअली चाहिए थी, हमें ऑटोमेटिक नहीं चाहिए थी। तीसरी प्रायोरिटी थी कि हमें वाइट कलर की गाड़ी चाहिए थी, और वाइट कलर ना लेके आप देखो अभी हम ग्रे गाड़ी के सामने खड़े हैं। तो ये तीन प्रायोरिटीज़ थी। तो उसमें से दो प्रायोरिटीज़ जो है टोयोटा ने बिल्कुल ऐसे ख़त्म कर दी, जिसके कारण हमें सबसे पहले तो बेस वेरिएंट से उठ के एक वेरिएंट छोड़ के ऊपर वाले जी वेरिएंट पे आना पड़ा। दूसरा, वाइट गाड़ी नहीं मिली और जो गाड़ी मिली हमें उसी गाड़ी पे जाना पड़ा। अब आगे की बात बताता हूँ मैं आपको। फरवरी महीना आ गया और टोयोटा वालों ने कहा कि शायद एक गाड़ी आ रही है जो कि मैनुअल में है और साथ में ही आ, कलर जो उसका बताया गया कि ग्रे है। ठीक है, हमारे घर में डिस्कशन हुई, उन भाई की हमारे साथ डिस्कशन हुई कि क्या करना चाहिए। फिर मैंने कैलकुलेशन की, क्योंकि बेस वेरिएंट जो है लगभग साढ़े बारह लाख का पड़ता है ऑन रोड। उसके बाद उसमें क्योंकि खाली आता है वो, म्यूजिक सिस्टम वगैरह उसमें नहीं आता है, ये अलॉय व्हील नहीं आते, और कई चीज़ें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें जैसे अलॉय व्हील देखने में अच्छे लगते हैं तो ये एक ज़रूरत बन जाती है। गाड़ी शोरूम से निकली और सबसे पहले अलॉय व्हील ही डलवाने पड़ने थे। तो वो कैलकुलेशन की गई कि क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसके जो खर्चा हमारा बच रहा है। तो वो लगभग डेढ़ दो लाख रुपए का खर्चा था, जैसे अलॉय व्हील हो गए, अंदर म्यूजिक सिस्टम हो गया, टच स्क्रीन वगैरह, फिर क्योंकि उसमें एक्सेसरी भी लगवानी पड़नी थी। अब इसमें वो हमें फ्री एक्सेसरी ऑफर कर रहे थे पच्चीस हज़ार रुपये तक, तो वो चीज़ हमारे पैसे बच रहे थे। साथ में ये जो एक्स्ट्रा हमें बेस वेरिएंट पे खर्चा करना पड़ना था दो के लाख, डेढ़ दो लाख रुपए का, तो वो हमारा पैसा बच रहा था। तो हमने ये डिसाइड किया कि बेस वेरिएंट को अभी हम टाटा बाय बाय बोलते हैं, ठीक है, उसके ऊपर ना उसके लिए वेट करते हुए जो गाड़ी हमारे को अवेलेबल हो रही है उस पर चले जाते हैं। तो बेस वेरिएंट से हम हमने बेस वेरिएंट का मूड ख़त्म किया और हमने देखा ये गाड़ी जैसे शोरूम में आई, हमने कहा कर दो इसको फाइनल, और थोड़े पैसे ज़्यादा ज़रूर लगेंगे साढ़े तीन लाख रुपए के आसपास, लेकिन ये कि हमारा एक तो सिरदर्दी नहीं होगी, क्योंकि मॉडिफिकेशन करवाने के लिए भी हम एक तो पहले अगर बाहर कहीं पे भी करवा रहे हैं तो गाड़ी खुलवानी पड़ती है, वो जो खराबियाँ होती हैं, मतलब अगर डो, ये डोर पैनल वगैरह खुलते हैं तो लॉक टूटते हैं, कई कुछ होता है, और कहीं ना कहीं वारंटी भी वॉइड हो सकती है अगर हम कुछ भी काम करवाते हैं बाहर से, इलेक्ट्रॉनिक का काम करवाते हैं। टायर अलॉय व्हील तक का तो समझ आता है, लेकिन अंदर हमें म्यूजिक सिस्टम भी लगवाना पड़ना था, तो वो सब चीज़ें हमने कहा कि उस सब चीज़ों को छोड़ो और ये गाड़ी अवेलेबल हो रही है। इसके बाद पता नहीं बेस वेरिएंट आएगा नहीं आएगा, कब आएगा कुछ पता नहीं है। हम एक्स्ट्रा पैसे दे के इस वेरिएंट पे चले गए, लेकिन एक्स्ट्रा पैसे देने के बाद क्या क्या चीज़ें हमें एक्स्ट्रा मिली हैं बेस वेरिएंट से, उसके बारे में भी इस वीडियो में ही बात कर लेते हैं। सबसे पहले बेस वेरिएंट में हमें कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ रहा था। यहाँ पे जो हेडलाइट है उसमें येलो आती है, इसमें वाइट एलईडी लाइट आती है, और फ्रंट साइड पे आप देख रहे हो लगभग बाकी इस तरीके का ही दिखता है बेस वेरिएंट। अगर कलर की बात करें, कलर उसमें हम वाइट चूज कर रहे थे, उस चीज़ का तो हमने कॉम्प्रोमाइज़ एक मोटा मोटा किया है। लेकिन अगर साइड पे आ जाएं तो यहाँ पे उसमें नॉर्मल, जैसे मैंने आपको बताया कि नॉर्मल टायर मिलने से, मतलब नॉर्मल व्हील्स मिलने से रिम, और इसमें हमें अलॉय व्हील इस वेरिएंट में मिल गए हैं जो कि काफ़ी सुंदर लगते हैं और मेरे को ये अलॉय व्हील ही चाहिए थे। अगर मैं बेस वेरिएंट उनको दिलवाता, अगर वो बेस वेरिएंट आता हमारे घर में तो इन्हीं अलॉय व्हील पे हम जाते हैं, मतलब जो ये टोयोटा के अपने अलॉय व्हील आते हैं हाई राइडर के, उसी पे जाते हैं। तो ये चीज़ एक बहुत अच्छी चीज़ मिली है। तीसरी चीज़ यहाँ पे मिली है कि ओ आर वी एम है, ये ऑटो रिट्रैक्टेबल है, मतलब जैसे ही गाड़ी हम लॉक करते हैं ये ओ आर वी एम बंद हो जाते हैं, जैसे ही गाड़ी चालू करते हैं ये आ, मतलब स्टार्ट करते हैं, सिर्फ जब अनलॉक करते हैं उस टाइम पे नहीं होते, जैसे स्टार्ट करते हैं ये जो ओ आर वी एम है खुल जाते हैं ऑटोमेटिकली। साथ में यहाँ पे एक एक्स्ट्रा चीज़ मिली है कि जो बेस वेरिएंट गाड़ी आती है उसमें यहाँ पे ना वाइट कलर के ये शीशे आते हैं, इसमें ये ग्रीन कलर का टिंट वाले शीशे आते हैं। तो ये चीज़ तो हम आ, मतलब मॉडिफिकेशन करवा के भी नहीं करवा सकते थे। आ, ये अगर हम फिल्म लगवा लेते तो वो वैसे इलीगल हो जाती है, लेकिन ये ग्लास जो है हम किसी तरीके से मॉडिफाई नहीं कर सकते थे। पीछे की तरफ मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे इस वेरिएंट में ये हमें डिफॉगर और ये वाइपर वॉशर मिल जाता है। बेस वेरिएंट में हमें ये वाइपर वॉशर वगैरह नहीं मिलता, तो उस चीज़ का भी एक कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता। साथ में यहाँ पे आपको रियर व्यू कैमरा मिल जाता है, मतलब जो मतलब रियर व्यू कैमरा इसमें जो है गाड़ी में इनबिल्ट आता है। बेस वेरिएंट पे जाते हैं तो ये भी हमें एक एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है। अब अंदर की तरफ को आ जाएं तो यहाँ पे क्या क्या चीज़ें एक्स्ट्रा मिली हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे ये जो लेदर फिनिश आपको मिलती है ये हमें बेस वेरिएंट में नहीं मिलती, ठीक है। सॉफ्ट टच मिलता लेकिन वो कपड़े वाला मिलता, वो उतना अच्छा अच्छी क्वालिटी का नहीं दिखता, वो थोड़ा सा ऐसे लगता, थोड़ा सस्ता चीप टाइप लगता। तो वो भी अगर हम मॉडिफाई करवाते तो वो भी एक एक्स्ट्रा खर्चा था कि यहाँ यहाँ पे भी लेदराइट करवाते पूरा, तो एक एक्स्ट्रा खर्चा पड़ता। और साथ में ये पियानो ब्लैक फिनिश ये बेस वेरिएंट में नहीं मिलती है, ये अच्छी लगती है देखने में। और साथ में ही यहाँ पे अंदर वाली तरफ को आपको यहाँ पे पोर्ट्स मिल जाते हैं, ये यूएसबी पोर्ट मिल जाता है, साथ में टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है। तो ये दोनों चार्जिंग के जो पोर्ट्स हैं ये भी बेस वेरिएंट में हमें अवेलेबल नहीं होते। तो अगर पीछे बैठा है कोई आदमी तो उसको चार्जिंग की दिक्कत होती रहती, तो कल को ये भी प्रॉब्लम हो सकती है। साथ में यहाँ पे इस गाड़ी में जी वेरिएंट में आपको सिक्स एयर बैग्स मिलते हैं, मतलब जो आगे ड्राइवर और पैसेंजर वाले को होते हैं वो तो है ही है, साथ में ये जो वॉल वाले एयर बैग्स होते हैं वो भी इसमें आते हैं, तो वो भी एक एक्स्ट्रा एड ऑन हो गया है जो कि हम चाह के भी बेस वेरिएंट में मॉडिफाई नहीं कर सकते, एक्स्ट्रा नहीं डलवा सकते थे बाहर से। अब एक और चीज़ जो यहाँ पे हमें एक्स्ट्रा मिल गई है इस वेरिएंट में, अगर हम बेस में जाते वो हमें नहीं मिलती, वो है कि यहाँ पे क्रूज कंट्रोल मिल जाता है इस गाड़ी में। अगर हम बेस वेरिएंट लेते हैं तो क्रूज कंट्रोल नहीं मिलता और हम चाह के भी बाहर से क्रूज कंट्रोल नहीं लगवा सकते, इतना तो आपको पता ही है। साथ में ये टच स्क्रीन जो है ये भी हमें एक्स्ट्रा मिली है, ये तो हम बाहर से लगवा सकते थे, लेकिन वही है ना कि गाड़ी खुलती है, डैशबोर्ड खुलता, सब चीज़ें खुलती, तारें कटती, कुछ भी हो सकता है। वो बोलते तो हैं कपलर टू कपलर, लगाते नहीं लगाते वो तो पता नहीं ना चलता। तो वो चीज़ भी एक हो जाता है कि वारंटी वॉइड वाला टेंशन हो जाती है, वो चीज़ भी यहाँ पे नहीं है। साथ में यहाँ पे ये जो सारे क्रोम वगैरह मिल रहे हैं, अब जैसे ये गियर नॉब है, ये अच्छी क्वालिटी का मिल रहा है, उसमें बेस वेरिएंट में ये प्लेन सा मिलता। साथ में यहाँ पे ये रियर व्यू मिरर जो है ये ऑटोमेटिक मिलता है इस वाले वेरिएंट में। दूसरा वेरिएंट अगर हम बेस वेरिएंट लेते तो यहाँ पे मैनुअल वाला हमें लेना पड़ता। तो मतलब ये ओवरऑल अगर हम चीज़ें गिने कि क्या-क्या हमें इस गाड़ी में मतलब साढ़े तीन लाख रुपया तो दिया, लेकिन साढ़े तीन लाख के हिसाब से अगर मैं वैल्यू अगर कैलकुलेट करता हूँ तो हमें कहीं ना कहीं अच्छा प्रॉफिट ही हुआ। ठीक है, हमें थोड़ा पैसा ज़्यादा खर्चना पड़ा जितना हम खर्चना था चाहते थे उससे तो, लेकिन ये कि आ, कहते हैं ना कि भगवान जो चाहता है वही होता है, तो भगवान ने चाहा और जैसे यहाँ सॉफ्ट टच वगैरह मिल गया हमें, थोड़े एक्स्ट्रा पैसे ज़रूर खर्चे, गाड़ी एक अच्छी मिल गई। थोड़ा बहुत कलर के मामले में थोड़ा सा ऐसा लगता है कि कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है, लेकिन आप देखो कैसा कलर है, ये कलर देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो आप मेरे को कमेंट करके बताना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।